Hello students, welcome to learn economics and law. मेरा नाम प्रियंका वशिष्ठ। आज हम बात करेंगे chapter 3 के बारे में। हम बात कर रहे थे मॉड्यूल के amalgamation merger के chapter 3 से के, के बारे में बात कर रहे थे और हम कर रहे थे objective of amalgamation and merger. वो मैं आपको पॉइंट में करा रही थी क्योंकि आप कहीं पर भी देखेंगे तो पॉइंट में मिलेगा आपको, पर आपके मॉड्यूल में हेडिंग दे रखी है और उसके बाद उसमें पैराग्राफ में समझा रखा है, तो मैं आपको वही करवा रही हूँ, दो दो पैराग्राफ करके करवा रही हूँ। तो अब नेक्स्ट है एक्वायरिंग ए न्यू Product और ब्रांड नेम। ठीक है, तो उसमें क्या लिखा है, acquiring a new product is different from acquiring a brand name. यानी कि एक आप Product को एक्वायर करते हो, परचेस करते हो, या फिर एक ब्रांड नेम को परचेस करते हो। पहली लाइन में ही ये लिखा है कि acquiring a new product is different from acquiring a brand name, यानी कि किसी Product को परचेस करना और किसी Product के नेम को परचेस करना दोनों अलग अलग बातें हैं। जैसे आप हल्दीराम का कोई ब्रांड नेम, आप ब्रांड नेम का तो पता ही होगा, गुडविल जो आप गेन करते हो समय के साथ, जैसे हल्दीराम ने करी हुई है। हल्दीराम जब पैदा हुआ था, जब वो बना था, जब उसकी ब्रांडिंग हुई थी, तब उसको कोई नहीं जानता था, पर आज <clears throat> Haldiram को हर कोई जानता है। तो आप क्या करो, आपने ब्रांड ख़रीदा, आप अपने घर में छोले भटूरे बना रहे हो और आपने हल्दीराम की ब्रांडिंग ले रखी है, एक्वायर कर रखी है, और ऊपर हल्दीराम का आ, अपने घर में ही या रेस्टोरेंट बना के उसमें बैनर लगा रखा है। ठीक है, आपको पास राइट है क्योंकि आपने ब्रांड नेम ले रखा है और आप अपने घर के छोले हल्दीराम का ब्रांड नेम में बेच रहे हो। तो क्या होगा, वो हल्दीराम के छोले तो है नहीं, हल्दीराम से तो आए नहीं, हल्दीराम के एम्प्लॉय ने तो बनाए नहीं है, वो तो आपने बनाए, पर हल्दीराम का बोर्ड लगा के आप उसको बेच रहे हो। तो ये इस संदर्भ में कह रहा है कि Product परचेज़ करना और ब्रांड नेम परचेज़ करना दोनों अलग अलग बातें हैं। ठीक है, A company may be able to build a brand name for a particular line of business in a related field. The company might think of introducing another product to, एक सेकेंड, ठीक है, in a related field the company might think of introducing another product so that uh, reputation and goodwill associated with the brand name of the company could be advantageously exploited. यानी आप किसी का Product परचेज कर देते हो या किसी की गुडविल को ख़रीद लेते हो, तो आप अपने जो आपका जो ब्रांड है, आपका जो वो है, आपका जो क्राइटेरिया है उसको आप बढ़ा लेते हो। ठीक है, आप उसको बढ़ा लेते हो। In this situation the company would be either installing a manufacturing facility for a new product or looking for a good party in the market with a reasonable market share.
यानी कि ठीक है, if the company acquire its manufacturing, इस पैराग्राफ को पूरा पढ़ लेते हैं फिर मैं आपको समझाऊंगी। If the company acquire its manufacturing facility, the company can save a lot of time और energy in a creating a new industry. The combination of the ability of the company to take over the manufacturing facility and the build the set product with the company brand name develop a great market for the company. यदि आप Product की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट भी खरीद लेते हो और Product का ब्रांड नेम भी खरीद लेते हो तो आप एक <clears throat> आ, एक अलग मार्केट बना सकते हो, एक अलग अपनी कंपनी को लेवल पे ले जा सकते हो। यदि आप ब्रांड नेम भी खरीद लो, आप मैन्युफैक्चरिंग यूनिट भी खरीद लो, क्योंकि यदि आपने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट नहीं खरीदी है तो आप उसको बनाओगे, आपने ब्रांड खरीदा हुआ खरीदा हुआ है और आप अपना Product लगा के उसको बेचोगे तो ब्रांडिंग तो आपको मिल जाएगी पर Product नहीं मिलेगा। सॉरी, क्या होता है जब आप किसी गुडविल को या ब्रांड नेम बनाने चलते हो तो आपको टाइम भी देना पड़ता है, दो चीज़ देनी पड़ती है, टाइम देना पड़ता है और अपना कॉस्ट देनी पड़ती है, पैसा लगाना पड़ता है। ठीक है, किसी भी चीज़ में गुडविल ऐसा तो है नहीं कि जी आज खरीद ली किसी से, वो हो सकता है खरीद ली, वही अमलगमेशन और merger है, पर पैदा नहीं कर सकते आप कि जी आज बनाई और कल आपकी गुडविल बन गई, ऐसा नहीं होता। गुडविल बनाने के लिए बहुत टाइम भी लगता है, ठीक है, तो गुडविल क्रिएट करने के लिए आपको टाइम लगता है, आपको गुडविल बनाने के लिए कॉस्ट भी लगती है और टाइम भी लगता है, यानी कि पैसा भी लगता है और आपका समय भी लगता है। इससे बेहतर है यदि आप अपनी कंपनी को किसी और लेवल पे ग्रो करना चाहते हैं जल्दी, तो आप किसी और ब्रांड का नेम ले लें, ठीक है, और मैन्युफैक्चरिंग लगा लें, या तो अपनी लगा लें या तो उसी की परचेज़ कर लें, जिससे आपको बिज़नेस करने में आसानी होगी और आपकी जो मार्केट की वैल्यू है, मार्केट की वैल्यू का यहाँ पर मार्केट शेयर वैल्यू से क्या मतलब है कि कई बार ऐसा होता है कि किसी किसी ब्रांड की इतनी वैल्यू नहीं होती मार्केट में, जैसे हल्दीराम की तो इतनी वैल्यू, कई ऐसे ब्रांड सुनोगे जो ब्रांड तो हैं पर उनकी वैल्यू नहीं है, वो इतने पॉपुलर नहीं है मार्केट में जितने और कोई Product हो सकता है। ठीक है, तो आप इस बात का ध्यान रखें जब आप इसको अमलगमेशन merger करें किसी के साथ। उसके बाद आगे लिखा है on the one hand the company had bought a competitor because the party from whom the company had bought the unit would have given up the said line of business. Another advantage is the company with its definite name and the reputation and with a plenty of money would be able to establish a strong presence of its new product and create a higher market share. यानी कि ये एक बहुत अच्छा तरीका है, यदि आप किसी कंपनी में किसी बिज़नेस में हो और आपके कंपटीटर हैं तो वो आप उनका बिज़नेस खरीद लो, जिससे कैसे होगा, जिससे क्या होगा, आपका कंपटीशन ख़त्म हो जाएगा और आपका बिज़नेस एकदम से ग्रो कर जाएगा, आपकी जो मार्केट की वैल्यू है वो बहुत बढ़ जाएगी आपके ब्रांड की, या दूसरा जो जो ब्रांड आपके साथ आपकी कंपनी की <clears throat> मार्केट प्रेजेंस बढ़ जाएगी और थोड़ा बहुत पैसा दे के आप अपनी कॉस्ट और अपनी टाइम की कीमत को सेव कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद लिखा है at the same time there could be a case, ऐसा भी हो सकता है where the company had a product facility but its market share of the said product is abysmally low. यानी कि इसमें क्या कहना चाह रहा है, कई बार ऐसा होता है कि आपके Product जो आप जिसके लिए आप ब्रांड नेम खरीद रहे हो उसके लिए आप जो पैसे दे रहे हो वो पैसे ज़्यादा है और उसकी ब्रांड की नेमिंग या ब्रांड की जो मार्केट वैल्यू है वो ज़्यादा नहीं है, जो मैंने अभी आपको बताया है। तो कई बार ऐसा भी होता है, ठीक है। In spite of its best effort the product may not receive encouraging response from customer और कंज्यूमर, यानी कि वो जो ब्रांड है, वो जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है वो कस्टमर में और एंड यूज़र में ज़्यादा एनकरेज नहीं करती, ज़्यादा उसका चाव नहीं है, ज़्यादा लोग बाग उसको ख़रीदते नहीं हैं। In such a situation the company और strategic reason may wish to acquire a brand name, ठीक है। आप एक ब्रांड नेम ले ले, <coughs> buying out the entire <coughs> market share for another party who may be having a strong presence of for the said product, यानी कि ये कह रहे हैं कि उसके लिए एक स्ट्रैटेजी आप अपना सकते हैं, एक ब्रांड नेम ले ले, ठीक है, और अपनी मैन्युफैक्चरिंग करें, ठीक है। स्ट्रैटेजी क्या अपना है, जैसे एग्जांपल किचन का ही ले लेते हैं, जैसे आप अपने घर में मैन्युफैक्चरिंग कर लो छोले भटूरों की, ठीक है, छोले भटूरे अपने घर में बना लो और उसके बाद क्या है, हल्दीराम का ब्रांड ले लो, हल्दीराम का ब्रांड ले लो और उन्हीं अपने किचन के छोले भटूरों को हल्दीराम के लेवल के नीचे बेचो, तो क्या होगा, आपकी मार्केट में वैल्यू रहेगी, आपकी कदर करेंगे लोग बाग आपके Product की और हल्दीराम के नाम पे आपका Product बिक जाएगा। Product वो नहीं है पर, पर किसी ऐसे Product में कोई ऐसा ब्रांड मत खरीदीजिएगा जिसमें, जिसकी मार्केट वैल्यू नहीं है, जिसे कोई जानता ही नहीं है। कोई ऐसा ब्रांड आप खरीद के बैठ जाओ जिसे कोई जानता ही नहीं है, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, आपकी मार्केट की कोई भी वैल्यू नहीं बढ़ने वाली उससे, ठीक है। अब उसके बाद है this acquisition can happen in certain circumstances only, कुछ जगहों पर ऐसा होता है। An aggressive player in the market will be always on the look out for such possibilities and cash on when opportunity strike, यानी कि जो लोग मार्केट में रहते हैं, जिन लोगों को पॉसिबिलिटीज़ का पता होता है, वही ये सब चीज़ें एक्वायर कर पाते हैं। Thus through amalgamation it is possible to acquire either the entire product facility, यानी कि पूरी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट, ब्रांडिंग सब कुछ खरीद ले, इंक्लूडिंग ह्यूमन रिसोर्स, यानी कि उनके एम्प्लॉय भी खरीद ले। भैया हमने तुम्हारे Product भी खरीद ले, हमने तुम्हारे एम्प्लॉय भी खरीद लिया और हमने तुम्हारा ब्रांड नेम भी खरीद लिया, ठीक है, कि भैया एम्प्लॉय भी हमने खरीद लिया, हमारे पास आओ।
कि भैया एम्प्लॉय भी हमने ख़रीद लिया, हमारे यहाँ आओ और हमारे यहाँ Product बनाओ और हमारे ब्रांड के नीचे जो हमने ब्रांड ख़रीदा उसी ब्रांड के नीचे उसको बेचो, ठीक है। ये हो जाता है <clears throat> ह्यूमन रिसोर्सेज और ए न्यू ब्रांड और for an existing product और a range of product. Uh, however, in acquisition of a facility, the difficulties of getting the required know-how from reliable sources, installing a commission, a plant and then launching a new product, which may take a lot of time and result heavy cost, could be avoided. <clears throat> ठीक है, अब इसके लिए एक बात और है कि आप दो चीज़ दोगे, यदि आप किसी ब्रांड को परचेस कर रहे हो तो यदि ब्रांड बिल्ड कर रहे हो यानी कि ब्रांड को बना रहे हो, ठीक है, आपने एक ब्रांड बनाने के लिए क्या दिया, आपने कॉस्ट लगाई, अपना समय लगाया, ठीक है, पैसा लगाया जेब से और टाइम लगाया, तब जाके एक ब्रांड बनता है। इसका शॉर्टकट <clears throat> तरीका ये है कि आप अमलगमेशन और merger करिए, ठीक है, और किसी कंपनी के साथ amalgamation merger में आप उसका ब्रांड नेम और उसका Product खरीद लीजिए, ठीक है, अमलगमेट कर लीजिए अपने साथ, जिससे क्या होगा, आपकी मार्केट वैल्यू बढ़ेगी, ठीक है, और आपका ब्रांड बढ़ेगा, आपका बिजनेस ग्रो करेगा, ठीक है। पर सामने वाला क्या कंपटीटर, यदि आप किसी कंपटीटर का बिजनेस खरीद रहे हैं, अमलगमेशन कर रहे हैं, तो सामने वाला तैयार भी होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि सामने वाला तैयार ही ना हो तो आप ब्रांड Product कैसे खरीदोगे, <clears throat> सामने वाला तैयार भी होना चाहिए। और अमलगमेशन सच केसेस, अमलगमेशन इसमें एक रेडीमेड फैसिलिटी देता है आपको। रेडीमेड फैसिलिटी तो हो गई, आप कोई ब्रांड बनाएंगे उसके साथ कॉस्ट लगाएंगे, टाइम लगाएंगे, तो वो सब आपको तैयार मामला मिलता है। आपने रेस्टोरेंट खोला, हल्दीराम का ब्रांड आपको मिल गया, आपने ख़रीद लिया, तो आपको हल्दीराम का टैग मिल गया, और लोग बाग हल्दीराम देख के ही आपकी शॉप पे आ जाएंगे खाने के लिए, कोई जज नहीं करेगा कि आपका खाना कैसा है, लोग बाग साइकोलॉजी से सब <clears throat> चलेगा मामला, ठीक है। Which would provide a quicker entry for encashing the comparative advantage of a new product before new entrants make the markets <coughs> much more competitive and loss less profitable. ऐसा हो सकता है यदि आप अपना ब्रांड बनाने के लिए चलें तो उसमें टाइम बहुत लग जाए, कॉस्ट बहुत लग जाए और टाइम के साथ आपको कंपटीशन भी फेस करना पड़े और आपका प्रॉफिट भी इतना ना हो। इसलिए बेहतर है कि आप अमलगमेशन और merger कर ले किसी कंपनी के साथ, जिससे आपका क्या होगा, दो फायदे होंगे। एक तो आपका ब्रांड जो है वो होगा, आपका बिजनेस डाइवर्सिफाई हो जाएगा, ठीक है, और आपको कम समय में बेहतर आपका बिजनेस ग्रो कर जाएगा यदि आप किसी और सेक्टर की कंपनी के साथ amalgamation merger कर लेते हैं, ठीक है, ब्रांड ले लेते हैं या उसकी Product, अ, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को परचेज़ कर लेते हैं, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट ले लेते हैं, आप उसका Product भी परचेज़ कर लेते हैं, उसके राइट्स ले लेते हैं, ठीक है, अमलगमेशन और merger में। <clears throat> अब सेकंड पॉइंट है Diversifying the portfolio.
सेकेंड पॉइंट है diversify the portfolio. Another reason for merger is to diversify. देखिए मैंने आपको बताया था कि मान लीजिए कोई भी एग्जांपल आप ले लो, मान लीजिए चलिए छोले भटूरे का चला है तो छोले भटूरे का एग्जांपल ले लीजिए। मान लीजिए एक बंदा क्या है, छोले भिगोने में छोले तैयार करने के ड्यूटी दे दी, एक काम है पूरा होटल का, एक मैनेजर है, उसने क्या करा अपने आगे जो एम्प्लॉई हैं उनको काम दे दिया, भैया तुम छोले तैयार करोगे, तुम मैदा, तुम भटूरे का मटेरियल तैयार <laughs> करोगे और तुम उसकी सजा सुजू के उसको तल वल के उसको प्लेट में सजा के कस्टमर के सामने रखोगे। तो तीन आपके डाइवर्सिफिकेशन हो गए, ठीक है। ये तो हो गया बिजनेस का काम का डाइवर्सिफिकेशन। बिजनेस का डाइवर्सिफिकेशन कैसा होता है? डाइवर्सिफाइंग द portfolio में मैं आपको एग्जांपल देती हूँ इक्विटी का। मान लीजिए आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, आपके पास एक लाख रुपए है और आपने एक लाख रुपए ही <clears throat> देखिए अलग अलग सेक्टर होते हैं, जैसे बैंकिंग सेक्टर हो गया, IT sector हो गया, तो आपने क्या करा, बैंकिंग सेक्टर के सारे अपना पोर्टफोलियो जो था वो सारा बैंकिंग सेक्टर में लगा दिया, अपना एक लाख रुपए सारा बैंकिंग सेक्टर में लगा दिया। कुछ एच डी एफ सी के खरीद लिए, कुछ यस बैंक के खरीद लिए, ठीक है, कुछ आपने पी एन बी के खरीद लिए, सारा बैंक सेक्टर का खरीद लिया। अब क्या हुआ, आर बी आई की कोई नोटिफिकेशन आई, आरबीआई का नोटिफिकेशन आया और बैंक सेक्टर सारा ही इक्विटी में उसके सारे शेयर आपके डाउन हो गए, आधे रेट के हो गए। तो आपकी वैल्यू जो आपने एक लाख रुपए लगाई थी, एक लाख रुपए के जो आपने शेयर खरीदे थे बैंक सेक्टर के, वो क्या हो गए सारे ही आपकी वैल्यू एक लाख की पचास हज़ार हो गई। <clears throat> क्योंकि एक खबर आई, खबरों पे चलता है स्टॉक मार्केट और सारा पैसा शेयर जो है आधी आधी वैल्यू में हो गया। जैसे कोरोना काल में हुआ था, सब वैल्यू के आधे आधे हो गए थे, आधे से भी कम हो गए थे, ठीक है। तो क्या हुआ, आ, सब आधे हो गए, आपके एक लाख के हो गए पचास हज़ार, आपका नुकसान हो गया। यही यदि आप डाइवर्सिफाई करते इस पोर्टफोलियो को, यानी कि आप इस एक लाख रुपए को कुछ तो आप बैंकिंग सेक्टर के ले लेते, ऐसा नहीं कि बैंकिंग सेक्टर के ना लेते, आप एक लाख में से बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, पंद्रह हज़ार, तीस हज़ार बैंकिंग सेक्टर में लगा लेते, उसके बाद आप IT sector में लगा लेते, उसके बाद आप किसी ऑटो सेक्टर में लगा लेते, ठीक है, किसी भी और अदर सेक्टर में, सीमेंट वाले सेक्टर में लगा लेते, सीमेंट कंपनी में इन्वेस्ट कर लेते। तो क्या होता, आपका जो पोर्टफोलियो है, आपका जो एक लाख रुपए है वो क्या क्या था, डाइवर्सिफाई रहता। यदि आरबीआई का कोई नोटिफिकेशन आ भी गया और आपके बैंक के सारे शेयर डाउन हो भी गए तो आपके वो एक लाख के पचास हज़ार नहीं आते, आपके पच्चीस के पंद्रह हज़ार हो जाते, दस हज़ार हो जाते, या पंद्रह हज़ार इन्वेस्ट करते तो उसके पाँच हज़ार या दस हज़ार हो जाते, ना कि आपके एक लाख के पचास हज़ार हो जाते। <clears throat> तो आप समझ रहे हैं। बाकी जो और सेक्टर हैं, जैसे ऑटो सेक्टर है, आ, सीमेंट की है, उन कंपनी में तो प्रॉफिट रहता आपको, जो आपने वहाँ इन्वेस्ट करा था। क्यों? क्योंकि आपका जो सेक्टर है, आपका जो पोर्टफोलियो है वो डाइवर्सिफाई है, यानी कि आपने कुछ ही बैंक सेक्टर में लगाया था, बाकी ऑटो में और सीमेंट में लगाया था, वहाँ आपको बढ़ रहा है। तो कई बार ऐसा होता है जैसे ऑटो सेक्टर बढ़ गया या सीमेंट, सारे सेक्टर एक साथ थोड़ी गिरते हैं। वो तो कोरोना काल वाली स्थिति थी जब सब नीचे डाउन, सब डाउन चला गया था, वो एक एक्सेप्शनल केस था, ऐसा हमेशा नहीं होता, ठीक है। तो आरबीआई का नोटिफिकेशन आया तो बैंक सेक्टर नीचे डाउन जा रहा है, पर आपने जो सीमेंट में लगाया हुआ है, जो <clears throat> IT में लगाया हुआ है, वो यदि बढ़ रहा है, उसमें कोई ऐसी पॉजिटिव न्यूज़ आई है जिससे शेयर आपके बढ़ रहे हैं, तो क्या होगा, उसका जो नुकसान है आपका, उसमें जो आपकी बढ़ोतरी हुई उससे हो सकता है उसमें बढ़ोतरी ज़्यादा हो जाए और इसका नुकसान कम हो, तो आपका इक्वल हो जाए, आप नो लॉस नो प्रॉफिट पे हो जाए, या फिर आपका उसमें से थोड़ा सा प्रॉफिट कम हो जाए क्योंकि वहाँ आपका नुकसान हो गया। तो यही होता है डाइवर्सिफाइंग द पोर्टफोलियो, कि जब आपने अपना पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करा है, आपने बांट के रखा है। जैसे आप कंपनी के लेवल पे यदि जाओगे तो आप मान लीजिए आप कार मैन्युफैक्चरिंग की कंपनी है, ठीक है, कार मैन्युफैक्चरिंग की कंपनी, यदि आप कार ही बना रहे हो, मान लो कुछ ऐसा हुआ कि आपकी कारें नहीं बिक रही हैं, जैसे कोरोना की स्थिति हो गई, कारें नहीं बिक रही है या किसी और ब्रांड की कारें बिक रही है, तो क्या होगा, आपका यदि सेक्टर डाइवर्सिफाई होगा, इसमें क्या वर्ड यूज़ करा है, सेगमेंट, सेगमेंट इस्तेमाल करा है, मैं सेक्टर कह रही हूँ सेगमेंट, कि यदि आप एक सेगमेंट में हैं, आपने किसी दूसरी कंपनी, जैसे कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है या कोई मार्केटिंग की है या कोई इंश्योरेंस कर रही है कार का, या फिर किसी मोबाइल कंपनी से किसी तरीके का amalgamation merger कर लिया है अपनी कंपनी में, तो क्या होगा, यदि कभी भी फ्यूचर में कार मैन्युफैक्चरिंग या कार कंपनी के या कार बिजनेस में आपको कोई नुकसान होता है, कार कंपनी में यदि आपको कहीं पर भी कोई नुकसान होता है, तो वो जो दूसरा सेक्टर है आपका वो आपको कमा के देता रहेगा, आपकी कंपनी सर्वाइवल मोड में हमेशा रहेगी। ये फ़ायदा होता है अमलगमेशन और merger का। एक ही सेक्टर में आपकी कंपनी रहेगी तो आपको हमेशा डर रहेगा यदि एक सेक्टर डूबेगा तो आपकी कंपनी डूब जाएगी। पर यदि आपने अपना पोर्टफोलियो अपने अपने जो कंपनी है वो आपने डाइवर्सिफाई करके लिया हुआ है, यानी कि आपके कई बिजनेस एक साथ चलते हैं, कई मत चलाओ यार, दो तीन चला लो, दो चला लो, जिससे क्या एक यदि डूबेगा तो एक में तो आपको बेनिफिट रहेगा। और वो कैसे होएगा, वो आप एक सेक्टर में तो आपने शुरू से पहली सीढ़ी से स्टार्ट करा, यानी कि इनिशियल लेवल पे आप गए, आपने स्टार्टिंग से मेहनत करी और आपने कोई एक एक मकाम हासिल कर लिया, किसी लेवल पे आप पहुंच गए, उसके बाद क्या है, आपने पैसा कमा लिया तो आप किसी ब्रांड को परचेज़ कर सकते हो, जो ऊपर वाला हमने पढ़ा, किसी कंपनी के साथ टाई अप कर लो, किसी कंपनी के साथ अमलगमेशन कर लो, merger कर लो, किसी भी, ये बहुत तरीके से होते हैं, कोई आ, कोई कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे होते हैं, अलग अलग तरीके से होते हैं, तो आप किसी के साथ कर सकते हो, जिससे क्या होगा उस कंपनी से आपको बेनिफिट मिलेगा और आपका जब एक सेक्टर में आपको, एक सेगमेंट में आपको नुकसान होगा तो दूसरा सेगमेंट आपको कमा के देगा। यही होता है डाइवर्सिफाइंग द portfolio, ठीक है। तो आप इसको ध्यान रखें और यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में बताना यार कैसा लग रहा है आपको वीडियो देख के, ठीक है। चलो बाय।